इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं class 8 NCERT book exercise 2.2 question 16। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे 14 और 15 क्वेश्चन थे। तो देखो कैसे करना है क्वेश्चन को। क्वेश्चन है, the organiser of an essay competition decides that a winner in the competition gets a prize of rupees 100 and a participant who does not win gets a prize of rupees 25। तो एक ऑर्गेनाइजर डिसाइड करता है कि एक ऐसे कॉम्पिटिशन में जो भी जीतेगा उसको मैं 100 रुपये दूंगा और जितने भी लोग पार्टिसिपेंट रहे होंगे जो जीते नहीं हैं उसको मैं 25 रुपये दूंगा। The total prize money distributed is rupees 3000। तो 3000 रुपये उसने टोटल डिस्ट्रीब्यूट किया है। तो मैं यहाँ लिख लेती हूँ amount, the total amount is वो है 3000 जो कि डिस्ट्रीब्यूट हुई है। Find the number of winners, आपको नंबर ऑफ विनर निकालना है। If the total number of participant is 63, अगर टोटल पार्टिसिपेंट 63 हैं तो नंबर ऑफ विनर निकालो, कितने लोग जीते हैं। कैसे करोगे क्वेश्चन देखो, अगर टोटल नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट 63 है तो मान लो विनर जो है एक्स है, जो विनर है यानी कि जो लोग जीते हैं, मुझे नहीं पता क्या कितने नंबर ऑफ लोग जीते हैं, तो मैं उसको एक्स मान लेती हूँ। तो टोटल अगर 63 लोग हैं उसमें से एक्स जीते हैं तो जो पार्टिसिपेंट्स होंगे, पार्टिसिपेंट होंगे 63 माइनस एक्स। ठीक है, बहुत इजी सी, इजी सा, इजी सा कॉन्सेप्ट है। 63 लोग टोटल हैं, उसमें से एक्स जीते हैं तो पार्टिसिपेंट कितने रहे होंगे, 63 माइनस एक्स। अब आगे वो क्या कहता है, तो वो बोलता है कि 100 रुपये मैंने जीतने वाले लोगों को दिए हैं, तो जितने लोग जीते हैं यानी ये लोग, इनको 100 रुपये मिले हैं और जितने जो पार्टिसिपेंट हैं उनको 25 रुपये मिले हैं। टोटल अमाउंट खर्च की गई है 3000 रुपये। तो क्या क्वेश्चन और इक्वेशन बनता है देखो, मैंने अगर टोटल अमाउंट 3000 रुपये खर्च की है, ठीक है, टोटल, तो ये जीतने वालों को दी होगी और ये हारने वालों को दी होगी, सॉरी पार्टिसिपेंट को दी होगी। तो जीतने वालों को मैंने टोटल कितना अमाउंट दिया होगा, इतने लोग जीते, हर एक को 100 रुपये दिया तो हंड्रेड एक्स रुपीज दिया होगा। इसको ऐसे समझो कि सौ सौ रुपये मैंने 5 लोगों को बांटे तो फाइव कितने टोटल बांटे होंगे, 500, हंड्रेड इंटू फाइव करोगे तो अभी मुझे नंबर नहीं पता है तो मैं हंड्रेड इंटू एक्स लिखूंगी कि इतनी अमाउंट मैंने डिस्ट्रीब्यूट की है विनर्स को। पार्टिसिपेंट को कितनी अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट की है, तीन हज़ार, sorry sorry sixty three minus x into twenty five, यानी this into this, 25 को सिक्सटी थ्री माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो ये जो अमाउंट है, ये अमाउंट आएगी आपकी, ये मैंने पार्टिसिपेंट्स को डिस्ट्रीब्यूट की है और ये विनर्स को, इन दोनों का सम जो है वो 3000 है। तो ये आपकी इक्वेशन बन गई है। अब आपको सिर्फ क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो hundred x plus twenty five sixty three minus x equals to 3000।
Hundred x plus one five seven five, twenty five को सिक्सटी थ्री से मल्टीप्लाई किया, माइनस ट्वेंटी फाइव को एक्स से मल्टीप्लाई किया, twenty five x equals to three thousand. तो एक्स वाली टर्म्स को आपस में माइनस कर दो, hundred x minus twenty five x, seventy five x plus one five seven five equals to three thousand. अब सेवेंटी फाइव एक्स इधर ही रहेगा और ये उधर जाके माइनस होगा, तो three thousand minus one five seven five, तो seventy five x equals to ये आएगा आपका वन फोर टू फाइव। तो x equals to one four two five divided by seventy five which is nineteen. तो x की वैल्यू आपकी आई नाइनटीन। तो x हमने क्या माना था, जो नंबर ऑफ विनर्स थे। तो क्वेश्चन का आंसर है कि जितने भी लोग जीते हैं वो उन्नीस है, और उनको अगर अमाउंट पूछा जाए कि कितना अमाउंट दिया है विनर्स को, तो हंड्रेड रुपीज़ एक बंदे को दिया था, तो हंड्रेड इंटू नाइनटीन यानी उन्नीस सौ रुपये टोटल विनर्स में डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। तो आपसे कुछ भी पूछा जाए आप ऐसे निकाल सकते हो अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर नाइनटीन स्टूडेंट्स हैं, ये nineteen winner number of students who won the competition.